यूथ लीडरशिप फाउंडेशन द्वारा आयोजित राष्ट्रीय युवा संसद के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई। आपका फाउंडेशन लगातार तीसरे वर्ष बजट संवाद सत्र आयोजन कर रहा है। ये बजट संवाद सत्र जो आप युवा संसद के माध्यम से बजट को समझना और किस तरीके से भारतीय बजट के द्वारा हम अर्थव्यवस्था और सामाजिक जीवन में परिवर्तन लाते हैं, इस पर आप चर्चा संवाद करेंगे। उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद हम पहले बजट के लेकर अभी तक की बजट को देखेंगे तो इस 75 वर्ष की लोकतंत्र की यात्रा में इस बजट के माध्यम से हमने देश में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन किए, इंफ्रास्ट्रक्चर की दृष्टि से, सामाजिक कल्याण की दृष्टि से हमने मानवीय जीवन के अंदर बहुत परिवर्तन किए। आज एक मजबूत अर्थव्यवस्था के रूप में भारत लगातार आगे बढ़ रहा है। मुझे खुशी है कि ये वर्ष हमारे लिए गौरव का वर्ष है कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता का भी मौका हमें मिला है और हमने जी ट्वेंटी के माध्यम से एक परिवार, एक भविष्य और किस तरीके इसके साथ हमने वसुधैव कुटुंबकम, सारा विश्व मेरा परिवार है, ये मानकर इस थीम पर हम इस आयोजन को कर रहे हैं। और वैश्विक दृष्टि से देखें तो जी ट्वेंटी सामाजिक आर्थिक परिवर्तन लाने में सामूहिक प्रयासों से, सामूहिक वैश्विक के उभरते हुए देशों के सामूहिक प्रयासों से हम अपने अपने देश के अंदर आर्थिक सामाजिक परिवर्तन करने के लिए भी साझे प्रयास करेंगे। यह हमारी संस्कृति है कि हम पूरे विश्व को परिवार मानकर और इस दृष्टिकोण से काम कर रहे हैं। इसलिए हमने कहा कि एक भविष्य, एक भविष्य कैसा भविष्य, दुनिया का कैसा भविष्य होना चाहिए, इस पर मंथन होगी, चर्चा होगी, सामूहिक प्रयास होंगे और सामूहिक प्रयासों से एक नया दृष्टिकोण निकलेगा अपने अपने देश के विकास में सभी देशों का सामूहिक प्रयास। मुझे खुशी है कि आप सब युवा भारत की संसद में बजट, बजट की प्रक्रियाओं पर, उस पर चर्चा, संवाद पर आप इस युवा संसद में चर्चा करेंगे, अपने अपने सुझाव भी देंगे और इस मंथन के माध्यम से इस युवा किस तरीके से संसदीय लोकतंत्र के साथ जुड़े, देश के लोकतंत्र और लोकतांत्रिक प्रक्रिया की संस्थाओं के साथ जुड़े और किस तरीके से हम लोकतंत्र को सशक्त और मजबूत बना सकते हैं, इसके लिए देश का नौजवान जब संसद और विधानसभा जैसी संस्थाओं से जुड़ेगा, उनके नीति निर्धारण प्रक्रियाओं के अंदर कानून बनाने में अपनी सक्रिय भागीदारी निभाएगा, तो निश्चित रूप से हम संसदीय लोकतंत्र के अंदर एक मजबूत तरीके से और हमारे चुने हुए जनप्रतिनिधियों को हम अपना फीडबैक देंगे, अपने सुझाव देंगे, ताकि जनप्रतिनिधि बजट के बारे में भी और अन्य विषयों के बारे में भी अपने विचार संसद और विधानसभाओं में रख सकें। भारत के संविधान दुनिया का सबसे बड़ा संविधान, विशालता, विविधता, विविध संस्कृति वाला हमारा देश, और इस संविधान के अंदर हमारे तीन पिलर, विधायिका, न्यायपालिका, कार्यपालिका, उसकी प्रणाली को आम युवा को समझना, देश की संसद और विधायिका को समझना, इसके लिए भी आपके ये प्रयास निश्चित रूप से सफल होंगे। मैं इसके लिए आपको बधाई देता हूं कि आप देश की संसद में नीतियां, कानून पर चर्चा में अपने आप को जोड़ेंगे। जितने देश के लोकतंत्र के अंदर जनता की भागीदारी बनेगी, विशेष रूप से युवाओं की, हमारे विद्यार्थियों की, हमारे युवा महिला विद्यार्थियों की, युवाओं की जितनी भागीदारी लोकतंत्र में बढ़ेगी, उतना ही लोकतंत्र सशक्त होगा, मजबूत होगा और हम लोकतांत्रिक संस्थाओं को सशक्त करने में हमारी भूमिका निभाएंगे। क्योंकि आप अभी भी मतदाता है, कुछ आने वाले समय में मतदाता बनेंगे। मतदाता का काम केवल मतदान कर कर अपने जनप्रतिनिधि को चुनना या किसी दल की सरकार को चुनना, किसी व्यक्ति को चुनना, इतने तक ही नहीं है। हमें 21वीं सदी का भारत बनाना है। दुनिया के अंदर हम जब ये कह रहे हैं कि लोकतंत्र के अंदर मदर ऑफ डेमोक्रेसी भारत है, हमारे कई साक्ष्य प्रमाण के रहे हैं कि लोकतंत्र की जननी भारत है, तो इसमें हमें उतना ही लोकतंत्र सशक्त करना होगा और उसके लिए आप जैसे युवाओं की सक्रिय भागीदारी आवश्यक है। मैं आपकी इस बजट संवाद सत्र के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं, बधाई देता हूं।